Hello friends, welcome to my YouTube channel Tips Guru. आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं IGNOU की तरफ से अभी तक का किया हुआ सबसे बड़ा अपडेट। दोस्तों, जैसा कि आपने देखा, आप अपने ऑनलाइन एडमिशन लेने के बाद में अपने एग्ज़ाम से पहले आपको अपना IGNOU का आईडी कार्ड डाउनलोड करना पड़ता है। एंड दोस्तों, आईडी कार्ड डाउनलोड करने में आप जितना प्रॉब्लम्स फेस करते हैं उससे ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपको अपने IGNOU के आईडी कार्ड को अपने रीजनल सेंटर से अटेस्ट करवाने में फेस करनी पड़ती है। सो, दोस्तों, आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट के बाद में IGNOU की तरफ से ये इनिशिएटिव लिया गया कि आपके आईडी कार्ड्स को यहाँ पे पहले से ही अटेस्ट करके अपलोड किया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे आपके जो आईडी कार्ड्स अपलोड किए गए हैं वो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए वैलिड है जिन्होंने यहाँ पे IGNOU में ऑनलाइन एडमिशन्स लिए हैं। दोस्तों, आप चाहे कोई भी कोर्स कर रहे हों, लेकिन आपको अपने नए आईडी कार्ड्स यहाँ पे डाउनलोड करने होंगे। एंड जो आईडी कार्ड्स यहाँ पे आप डाउनलोड करेंगे उन्हें पहले से ही अटेस्ट किया गया है, आपको डायरेक्टली उन्हें प्रिंट आउट लेना है एंड उन्हें लेमिनेशन करके अपने पास में रख लेना है। सो फ्रेंड्स, जल्दी जल्दी मैं आपको बता देता हूँ आप अपने आईडी कार्ड्स किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, डाउनलोड करने के लिए आपको IGNOU का ऑफिशियल साइट ओपन करना होगा। यहीं पे ही आपको रजिस्टर ऑनलाइन में फ्रेश एडमिशन का एक लिंक दिया गया है। आप इसे जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शंस दिए गए हैं, register yourself and login. आपको लॉगिन करना होगा। आपका यूज़र नेम एंड पासवर्ड जो आपने एडमिशन के टाइम पे यूज़ किए थे वही आपको यहाँ पे इंटर करके और सिक्योर कोड इंटर करके लॉगिन करना होगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिया गया है प्रिंट आईडी कार्ड। जब आप इसे क्लिक करेंगे आपके आईडी कार्ड से रिलेटेड कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। आपको अपना आईडी कार्ड डाउनलोड करने के बाद में उसे ओपन करने के लिए अपने इनरोलमेंट नंबर इंटर करने होंगे। एंड फ्रेंड्स, ये एक सिस्टम जनरेटेड आईडी कार्ड है, इसके लिए आपको अपना आईडी कार्ड अटेस्ट करवाने की ज़रूरत नहीं है। आप इस आईडी कार्ड का प्रिंट आउट ले सकते हैं एंड इसका आपको कलर प्रिंट आउट लेना होगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको डबल बेनिफिट दिया गया है। अगर गलती से आपका आईडी कार्ड मिस हो जाता है तो आप फिर से अपना आईडी कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। आपको यहाँ पे कोई भी फीस पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं होगी। फ्रेंड्स, यहाँ पे डाउनलोड आईडी कार्ड के ऑप्शन को क्लिक करके आप अपना आईडी कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन इसे पासवर्ड प्रोटेक्टेड दिया गया है। इसे ओपन करने के लिए आपको अपने नाइन डिजिट्स के इनरोलमेंट नंबर इंटर करने होंगे। आप जब अपने नाइन डिजिट्स के इनरोलमेंट नंबर इंटर कर देंगे, उसके बाद में जब सबमिट करेंगे तो आपका आईडी कार्ड यहाँ पे कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। दोस्तों, आपको इसे कलर प्रिंट आउट लेना है एंड उसके बाद में इसको लेमिनेट करके आप यूज़ कर सकते हैं। ये आपका ओरिजिनल आईडी कार्ड रहेगा। फ्रेंड्स, इस नए आईडी कार्ड में आपके इनरोलमेंट नंबर लिखे होंगे, आपका रीजनल सेंटर कोड, आपका नेम ऑफ प्रोग्राम एंड उसके नीचे आपकी बाकी सभी डिटेल्स लिखी होंगी। दोस्तों, यहाँ पे इस आईडी कार्ड को यूनिक बनाने के लिए IGNOU की तरफ से यहाँ पे एक क्यू आर कोड दिया गया है जो सभी स्टूडेंट्स के लिए अलग अलग होगा।
फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं IGNOU का राउंड सील भी लगाया गया है। इसी के नीचे रजिस्ट्रार स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन डिवीज़न इसे पहले से ही अटेस्ट करके भेजा गया है। सो फ्रेंड्स, आपको डायरेक्टली इसे डाउनलोड करना है एंड आप उसके बाद में इसे लैमिनेट करके यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन मेरे पास में थी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर सकते हैं। And please like this video. इस टाइप की इन्फॉर्मेशन वीडियोज़ आप और देखना चाहते हैं तो मेरा चैनल Subscribe कर सकते हैं। So please subscribe my channel and press this bell icon for the latest educational tips. Thank you friends.